मैंने हर्षद को देखा है, केतन को झेला है, उसके बाद ये दो scam पूरी पूरा इंडिया जानता है, बट इशू ये है इसके बाद भी बहुत सारे स्कैम्स हुए हैं, कोई बात नहीं करता उसका।
हम्म। मुझे लगता है कि इंडियन मार्केट में अगर हर्षद मेहता की बात अगर हम छोड़ दें तो बाकी किसी भी scam के बारे में बात ही नहीं होती ना, लोगों को उसके बारे में पता भी है, एक परसेंट भी लोगों को पता है।
इनफैक्ट अगर देखा जाए तो हर्षद का शायद scam एक लेवल पे जरूर था because of bond money and जो मिस मिस रूटिंग ऑफ फंड्स जिसको बोलते हैं, वो एक पोर्शन scam था, but otherwise he was only into cash, मतलब long only
hmm. हम्म हम्म।
Buy and hold.
Hmm Hmm hmm.
investment. Crash आया, कोलैटरल डैमेज हुआ, वो एक अलग चीज हो गया, बट बाकी जितने स्कैम्स हुए वो सारे के सारे लिवरेज वाले स्कैम्स थे।
हम्म। हम्म हम्म।
सो बेसिकली जो हमारे कैलकाटा, कैलकाटा जिस चीज़ के लिए फेमस है, आज भी है, Calcutta is regarded as the financing capital of stock market.
हम्म हम्म। हम्म।
हर इस चीज़ का मतलब जो ये डॉट कॉम का भी जो था लिवरेज, अनऑफिशियल बदला बोलते थे उस समय उसको, अनऑफिशियल। अब तो खैर ये सारा का सारा Futures एंड Options एंड सब uh, एक गाइडेड, एंड इनफैक्ट उसके बाद ये सेबी आया और
स्ट्रक्चर्ड इसमें आ गया है अब सब कुछ।
स्ट्रक्चर्ड, स्ट्रक्चर्ड तो आज भी हो रहा है।
ओके, अभी पूरी तरह से नहीं हुआ।
मतलब, अ, अ, अपने अगर आगे चलकर बात करेंगे कि how proactive now SEBI has become, पहले
हम्म।
हम्म
सेबी क्या था और आज मैं क्या देखता हूँ, it is a long journey which I can even tell about SEBI.
हम्म।
मतलब, latest move of margin, latest move of cash margin, सबके पीछे एक scam है और सबके पीछे एक कहानी है, लोग नहीं जानते हैं, बट सेबी को वो पता है, इसलिए सेबी रोज नया नियम लेके आता है। और अपने को जो नॉर्मल ट्रेडर है उसको ये लगता है कि सेबी इज जस्ट टाइटनिंग, और सोशल मीडिया में चलता है कि रिटेल को भगा देगा सेबी, बट एक्चुअली हर चीज़ के पीछे कहीं ना कहीं कोई एक you know misuse of the
हम्म।
वो मिसयूज रोकने के लिए।
system हुआ है, हुआ है,
एक डीप रीजन होता है।
हम्म।
एक डीप रीजन होता है। हर एक सेबी का जब ऑर्डर आता है या कोई रूल्स गाइडलाइन चेंज होता है, कहीं ना कहीं मेरे, आई, I was, मतलब मेरे, मेरे, मतलब मैं अपने पे बोलता हूँ, I am one person who was waiting for that. मतलब मेरे को हमेशा लगता है चलो अब ये सेबी ने कर दिया,
हम्म।
हम्म।
Because उसके पहले वो कहीं ना कहीं वो scam हो चुका होता है
हम्म।
या एक बहुत बड़े लेवल पे ब्रू हो चुका होता है, एंड फिर SEBI comes, SEBI comes with an.
हम्म हम्म।
पहले तो खैर आज से 10-12 साल पहले SEBI used to be reactive, these days now, now SEBI has become very proactive, and ये बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा रोल है।
proactive.
आज भी कुछ एक बा-, इस बात का खुशी होता है देखकर कि, अ, 2019 के बाद भी ये जो जनरेशन आ रहा है मार्केट में, अब जो सेबी ने नया नियम लगा दिया ब्रोकर्स का कि पहले आप एफओ टर्मिनल खोलोगे तो 89% लूज मनी, ये कहीं ना कहीं सेबी भी अब समझ रहा है कि लोगों का रुपया कहाँ जा रहा है।
हम्म।
हम्म।
Which is which is actually good for the broader generation, या जो जो नया जनरेशन अब आ रहा है, मैं जिसको फेमस हो गया जिसको बोलकर लॉकडाउन की पैदाइश, तो ये जो लॉकडाउन की पैदाइश वाली जनरेशन जो आई है 2019 के बाद मार्केट में, काम धंधा छोड़कर, पढ़ाई लिखाई छोड़कर, करियर को छोड़ दिया कि उनको लगता है कि मार्केट में तो पैसा बना ही रहे हैं,
हम्म।
इजी मनी बन सकता है।
ईजी मनी, ईजी मनी बन सकता है, तो क्यों गल्ला पे बैठना, क्यों फादर का बिजनेस करना, क्यों कोई हार्ड वर्क करना, ये तीन घंटा में बना ही लेंगे पैसा, तीन घंटा में तो बना ही लेंगे।
क्यों खून पसीना बहाना।
दिस ये यही तो यही तो एक कारण था जो I you know I came into social media.
Hmm hmm hmm.
Twitter पे मैं हूँ आज दस बारह साल से, आई बीन अवेयरनिंग, जितना वो उसमें अवेयरनेस होता है, जितना टॉप टॉप बॉटम जो भी मार्केट के मूव्स का जो भी एक जियोपॉलिटिकल जो जो मेरा फोटे जिसको लगता है मैं शेयर कर सकता हूँ वो करता हूँ।
बातें की जा सकती है जो भी।
But then coming and talking to the people started from pandemic because because this is one grey area which no one will come and tell.
Hmm.
Hmm.
Market में हर मूव के पीछे एक scam है,
हर मुंह के पीछे एक scam है।
हर मूव के पीछे एक scam है। और इसको हमेशा मैं हमेशा इसलिए आज तीन साल से जो मेरा वीडियो देख रहा है तो वो हमेशा अब now people have also started recognising, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं वो बोलते हैं इस बात को कि looking from other side of the table, और मैंने वो other side of the table को जिया है,
हम्म। ओके।
जो दिखाया जाता है,
वो किस तरह से क्रिएट किया जाता है।
जो जो दिखा रहा है या जो दिखाना चाहता है, मैं
हम्म।
हम्म हम्म।
उसको बहुत करीबी से देखा हूं लास्ट बीस पच्चीस साल में,
हम्म।
बहुत करीबी से देखा हूं।
अच्छा, आपने कहा कि मार्केट में हर मुंह के पीछे एक scam है, इसे थोड़ा सा हम डीप में जाकर अगर समझने की कोशिश करें तो थोड़ा सा समझा सकोगे आप?
हाँ,
किसी को बुरा ना लगते हुए।
मतलब ये क्या है, ये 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 क्षीरसागर है, मतलब जिसको बोलते हैं ना, जिसका ना आदि ना अनंत, मतलब इतना डीप है और इतना डीप है और कहाँ से स्टार्ट और कहाँ से एंड।
हम्म।
तो बोलना एक बार शुरू करेंगे तो कहाँ से स्टार्ट करना और कहाँ एंड करना है ये समझ नहीं आएगा। बट हाँ चलो कुछ कुछ एक चीज़ डिस्कस कर सकते हैं। से फॉर एग्जाम्पल एक scam की बात करता हूँ।
हम्म।
ये डॉट कॉम का scam तक तो सब जानते हैं, उसके बाद 2008 भी सब जानते हैं।
हम्म।
2008, 9, 10 में भी एक scam हुआ और बहुत बड़ा scam था। इनफैक्ट दो scam हुए बैक टू बैक जो सेबी को हिला के रख दिया और कुछ ऐसे मेजर स्ट्रक्चरल चेंजेस सेबी लेकर आए जिसके पीछे का कारण शायद किसी को पता ना हो, बट जो उस चीज को बहुत करीबी से देखा है
हम्म। हम्म।
हम्म हम्म।
उसको वो पता होगा। एक था 2008-9 के बाद mushrooming of IPOs, X Y Z even dummy companies का आईपीओ, मतलब आईपीओ पे सेबी का कोई रेगुलेशन उस समय ऐसा हुआ नहीं करता था, होता था एक बोलने को था red herring prospectus norms, but but ऊपर ऊपर सा था, तो बहुत ऊपर ऊपर सा था।
बहुत ऊपर ऊपर से था। हम्म।
अब आज के दिन में एक रेड हेरिंग निकालना even for S M E S M E में फिर भी थोड़ा लीनियंसी है बट मेन बोर्ड में आज के दिन में रेड हेरिंग निकालना specially for small IPO is very very difficult.
लीनियंसी है।
SEBI has become very मतलब पहले कोई ऐसा वेरिफिकेशन का प्रोसेस नहीं था सेबी का। आप चलो ठीक है पेपर सबमिट किया, मर्चेंट बैंकर है, ए, मतलब अच्छे अच्छे नेशनलाइज टाइप के बैंक नाम बिना लिए बताता हूँ तो आप मर्चेंट बैंकर्स रख लिए दो तीन और सब कर लिया एंड उनके क्लाउड से बस वो पेपर पास हो गया और वो आईपीओ आ गया।
हम्म। ओके।
भले ही तो वो पेपर, वो आईपीओ जिस कंपनी का आया वो कंपनी का लास्ट में कई बार scam के एंड में तो ऐसा भी पता चला कि वो कंपनी का सिर्फ बोर्ड हुआ करता था, उसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं था, ऑन पेपर एग्जिस्टेंस था, और वो आईपीओ आया और सारे के सारे में पंप एंड डंप हुआ।
ऑन पेपर एग्जिस्ट करती है। हम्म।
और किस लेवल पे पंप एंड डंप हुआ, मतलब एक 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 इंस्टेंस अगर मैं शेयर करूं तो कुछ पचास साठ सत्तर रुपया का शेयर लिस्टिंग वाले दिन ही चार सौ पाँच सौ रुपया हो जाता है।
हम्म।
उसके बाद वो भी फिर नेक्स्ट दिन बीस परसेंट वापस सर्किट, नेक्स्ट दिन फिर बीस परसेंट वापस circuit, fourth day T plus two में पता चलता है तीस पैंतीस लाख शेयर, सत्तर लाख शेयर का शायद आईपीओ था जितना मैंने रिकॉल करता हूँ, और तीस लाख आईपीओ, तीस लाख शेयर उसका ऑक्शन मीन्स रिटेल पब्लिक शायद शॉर्ट चला गया उस पर।
हम्म हम्म।
सेवेंटी रुपीज़ का आईपीओ था if I recall properly, and auction price closure हुआ कुछ आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपया में। और मजे की बात देखो, ऑक्शन का कट ऑफ टाइम होता है एक बजे, साढ़े ग्यारह बजे वो डाउन सर्किट में था
हम्म।
हम्म।
कुछ साढ़े पांच सौ रुपया में, और वो सर्किट शायद खुला सत्तर रुपया में या अस्सी रुपया में।
हम्म।
तो जिसने भी शॉर्ट किया, सपोज करो एक एवरेज मानते हैं सौ डेढ़ सौ रुपया में अगर किसी का गलती से शॉर्ट हो गया, उसका क्लोज आउट हुआ नौ सौ रुपया में,
हम्म हम्म।
हम्म।
और वो शेयर अल्टीमेटली सर्किट खुलता है साठ सत्तर रुपया में या अस्सी रुपया में। पंप एंड डंप उस समय it was so rampant and every day two three IPOs coming. तो ये लाखों करोड़ रुपया अल्टीमेटली किसका बर्बाद हुआ?
पब्लिक का।
पब्लिक का। And this was all in tandem with X Y Z people and promoters. और इसमें कौन बनता है? इसमें जो जो किंगपिन होता है वो कभी सामने नहीं आता है,
हम्म।
हम्म।
मर जाते हैं, कोई फ्रंट फ्रंट पर्सन होते हैं वो मर जाते हैं कोई।
जो बस फेस होते हैं वही फंस जाते हैं उसमें।
स्केप गोट।
और इसके बाद ही सेबी के ये इस सेबी ने ये रियलाइज किया और उसके बाद एक मैसिव स्ट्रक्चरल चेंज लाया आईपीओ मार्केट में, जहां पर कि वो जेड कैटेगरी में रहेगा, छोटा आईपीओ डिस्टिंग्विश कर दिया, इतने इतने से कम का आईपीओ पंद्रह बीस दिन तक या एक महीने तक शायद ट्रेड ही नहीं होगा, ट्रेड होगा मतलब जेड कैटेगरी में ट्रेड होगा, जिससे कि पंप एंड डंप नहीं हो सके।